हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में अगर आप मेडिकल का कोर्स करना चाहते हैं, कोई भी कोर्स हो, तो ये देखेंगे कि नीट आपको कौन सा एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ेगा और आप कब एंट्रेंस एग्ज़ाम दे सकते हैं, आप क्वालिफिकेशन क्या है, इसमें एज लिमिट क्या है और आप क्राइटेरिया क्या इसकी है, पूरा देखने वाले हैं। तो आप नीट का नाम सुने होंगे। अगर आप ट्वेल्थ आप ट्वेल्थ पास हो जाने के बाद आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो national eligibility entrance test NEET UG under graduate course है, 2020 का ये प्रॉस्पेक्टस है। ये ये क्या है, ऑफिशियल प्रॉस्पेक्टस है और इसमें पूरा information प्रोवाइड की गई है नीट के बारे में। तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए एक एजेंसी है, यही एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है। एक एजेंसी है ना, यही हायर करती है और पूरा इसका एंट्रेंस एग्ज़ाम से लेके काउंसलिंग प्रोसीजर एडमिशन तक पूरा यही देखती है। तो ये चीज़ क्या है, पूरा इसका हम लोग नीट के बारे में पूरा देख लेंगे। ये इंडेक्स है, इसमें पूरे नीट के टेस्ट कैसे कौन-कौन से सिलेबस हैं, क्या चीज़ फॉलो करने पड़ेंगे, पूरी क्राइटेरिया और इसके अंतर्गत आप कौन-कौन से कोर्सेस कर सकते हैं। ज़्यादातर ये होता है ना, अगर आप नीट एंट्रेंस एग्जाम देते हैं फिर उसके बाद क्या चीज़ होता है, आपके नंबर पे डिपेंड करता है कि आप कौन से कोर्स कर सकते हैं। तो अभी 2022 में जो स्टूडेंट करना चाहते हैं अभी एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं सेवन्थ मई तक। अभी अब फॉर्म फिलअप हो रहा है, तो ये चीज़ है। और अभी जो टेंथ में है स्टूडेंट, जो अलेवेंथ में है, वो इसके बारे में पूरे अच्छे से नॉलेज गेन कर लें और कोचिंग अभी से कर लें। अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ में अलेवेंथ में हैं तो ज़रूर आप नीट की कोचिंग जहां पर भी आपको सुविधा अनुसार आप कोचिंग ज्वाइन करें और नीट का प्रिपरेशन शुरू कर दें। क्योंकि वही है ना, अगर आप ट्वेल्थ पास के बाद शुरू करते हैं थोड़ा प्रॉब्लम होती है, जो कि अब जो स्टूडेंट क्या करते हैं ना, फाउंडेशन बैच के ज़्यादातर वही सिलेक्ट होते हैं। फाउंडेशन बैच का मतलब आप अगर आप इलेवेंथ में हैं, टेंथ में हैं, तभी से नीट की प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए, कोचिंग ज्वाइन करिए और अपना इससे रिलेटेड शुरू कर दीजिए पढ़ना। तो ये चीज़ होता है। अब इसमें जो नीट अगर आप एंट्रेंस एग्ज़ाम देते हैं तो वो यही है कि कौन-कौन से कोर्सेज़ में एडमिशन होगा। आप एम बी बी एस कर सकते हैं जो मेडि-, मेड-, मेडिसिन विभाग से है, बी एम एस आयुर्वेदिक और बी एम एस जिसको बोलते हैं, बी एच एम एस होम्योपैथिक, और ये देखिए बी डी एस भी कर सकते हैं, डेंटल्स डॉक्टर जो होते हैं ये भी आप कोर्सेस कर सकते हैं। और इसमें बी एस एम एस सिद्धा भी है, ये देखिए M B B S, B D S, B M S, B S M S, B U M S कर सकते हैं। और अब तो बी एस सी नर्सिंग भी इसी में इंक्लूड हो गई है। तो बी एस सी नर्सिंग अगर आपको करना है तो ये समझिए कि इसी के थ्रू आपका एडमिशन होगा। जैसे 2021 में जब एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था तो इसमें बी एच यू हो गया, फिर एम्स के कुछ कॉलेज हैं, तो जिपमर के हैं, एम्स के हैं, तो ये हुए थे नीट के थ्रू। अभी देखिए इस साल कौन-कौन से कॉलेज इसमें इंक्लूड होंगे, तो अभी तो हंड्रेड परसेंट कुछ कहा नहीं जा सकता कि आपका जो ये देखिए जो के जे एम यू है आपका ये भी इंक्लूड हो सकता है, तो अभी कोई कंफर्म नहीं है। तो इसमें आप काफ़ी कोर्सेज कर सकते हैं, B B B S C भी कर सकते हैं, जो वेटनरी के डॉक्टर होते हैं ना वो भी कोर्स इसी के थ्रू कर सकते हैं। तो वही चीज़ है ना, काफ़ी कोर्सेस इसके थ्रू होते हैं। लेकिन वही है कि अगर आप अच्छे नंबर गेन करते हैं, छः सौ, छः सौ समथिंग में नंबर रहता है, तो ये मान के चलिए कि आपका एम बी बी एस में हो जाता है। नहीं फिर पाँच सौ प्लस नंबर जो रहते हैं ये सब कोर्सेस मिलते हैं जो एम बी बी एस के नीचे जो कोर्सेस हैं। तो ये देखिए इसमें आप पैटर्न देख लीजिए क्या चीज़ क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें जो आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ओनली पूछे जाएंगे, ये चीज़ आप जान लीजिए। इसमें फिजिक्स से क्वेश्चन फिफ्टी क्वेश्चन पूछा जाएगा और केमिस्ट्री से फिफ्टी क्वेश्चन, और आपका जो बायोलॉजी होता है, बायोलॉजी में दो पार्ट होते हैं, बॉटनी प्लांट वाला और जूलॉजी एनिमल वाला, ये दोनों मिला के नब्बे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ क्वेश्चन यहाँ से और फिजिक्स से पचास, केमिस्ट्री से पचास, टोटल आपके सौ क्वेश्चन हो जाएंगे। और क्वेश्चन इसमें में से सौ क्वेश्चन में आपको नब्बे क्वेश्चन करना रहेगा और इस सौ क्वेश्चन में नब्बे क्वेश्चन, तो नब्बे इधर नब्बे इधर, टोटल एक सौ अस्सी क्वेश्चन आपको करना रहेगा। और क्वेश्चन कितने पूछे जाएंगे, दो सौ। तो क्वेश्चन पूछे जाने का ये देखिए कैसे क्वेश्चन पूछते हैं। फिजिक्स में आपके section A and section B, सभी में सेक्शन ए सेक्शन बी दिया गया है, तो ऐसे पूछे जाएंगे। फिजिक्स में आपके सेक्शन ए से थर्टी फाइव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो थर्टी फाइव में आप थर्टी फाइव क्वेश्चन पूरा कंप्लीट कर सकते हैं, नहीं करेंगे तब भी कोई नहीं है, लेकिन आप पैंतीस क्वेश्चन तक कर सकते हैं। लेकिन जो सेक्शन बी वाला पार्ट है इसमें फिफ्टीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ देख लीजिए, यहाँ देख लीजिए, यहाँ देख लीजिए, इन फिफ्टीन फिफ्टीन में आपको ओनली टेन क्वेश्चन ही करने हैं। पंद्रह में से दस क्वेश्चन कर, कर सकते हैं आप, दस क्वेश्चन से कम भी कर सकते हैं, लेकिन दस क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं कर सकते। और पैंतीस से पैंतीस क्वेश्चन कर सकते हैं, ज़्यादा तो आप कर भी नहीं सकते क्योंकि पैंतीस ही क्वेश्चन है, पैंतीस में पैंतीस कर सकते हैं। तो इसी अनुसार से पूरा करेंगे और टोटल एक सौ अस्सी क्वेश्चन आप करेंगे। उसी हिसाब से बायोलॉजी भी करेंगे, पैंतीस में पैंतीस, पंद्रह में दस, पैंतीस में पैंतीस, पंद्रह में दस, और टोटल एक सौ अस्सी क्वेश्चन होगा। और एक नंबर एक क्वेश्चन चार नंबर का होगा, इसमें चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह चौक बहत्तर, सात सौ बीस नंबर आपका टोटल आएगा। सात सौ बीस नंबर का एक टोटल जो आपका पेपर होता है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी नीट जो होते हैं उसमें आपको सात सौ बीस नंबर होते हैं। और ये देखिए एक क्वेश्चन अगर आप सही करते हैं तो चार नंबर मिलेगा, और एक क्वेश्चन अगर आप गलत कर देते हैं तो एक नंबर माइनस हो जाएगा, मीन्स निगेटिव मार्किंग होती है। और अगर आप ये कोई क्वेश्चन छोड़ देते हैं, मान लीजिए अटेम्प्ट ही नहीं करते हैं, तो उसका जीरो नंबर, कोई नंबर नहीं मिलेगा, ना प्लस या ना माइनस। तो ये चीज़ें सब इसमें दी गई हैं और इससे रिलेटेड, और इसमें क्वेश्चन जो है आपका इसमें यही चीज़ लिखा है सेक्शन ए और सेक्शन बी वाला जो मैंने अभी बताया है।
कि पंद्रह क्वेश्चन जो रहेगा उसमें दस क्वेश्चन ओनली आपको करने रहेंगे। और मोड ऑफ एग्जामिनेशन जो होता है ये आपका ऑफलाइन होगा। ऑफलाइन का मतलब क्या चीज़, आपका पेन पेपर द्वारा होगा। आपको ओ आर सीट मिलेगी, ऐसे बबल्स भरने रहते हैं, चार बबल्स दिया रहेगा, उसमें से ए ए बी सी डी दिया रहेगा, एक बबल्स सही करने रहेंगे, तो ऑफलाइन होगा। लेकिन आपका ये देखिए ड्यूरेशन ऑफ टेस्ट, जो आपका नीट एंट्रेंस एग्जाम होता है ना, वो कितने पहले क्या था, पहले ओनली तीन घंटे का होता था, और अभी 2022 से, अभी इसी साल से 2022, 2022 से अब क्या हो गया कि ये आपका पेपर जो होगा तीन घंटे 20 मिनट के होंगे। टोटल आपको 200 मिनट मिलेंगे। और क्वेश्चन आपको कितने करने रहेंगे, क्वेश्चन आपको 200 क्वेश्चन आपको रहेंगे, 180 क्वेश्चन रहेंगे ना। तो आपको भाई 200 क्वेश्चन अगर आपको पेपर में दिया जा रहा है तो 200 के 200 क्वेश्चन आपको रीड करने पड़ेंगे ना। इसी के अनुसार यही देखते हुए एन टी ए नीट ने आपको 20 मिनट और एक्स्ट्रा दिया है, तो अब पेपर आपको तीन घंटे 20 मिनट आपके होने वाले हैं। और क्वेश्चन पेपर का लैंग्वेज क्या रहेगा, आप जो लैंग्वेज डालेंगे, जैसे आपको हिंदी चाहिए मान लीजिए, तो जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे, कभी भी आप नीट का फॉर्म भरिए तो आपको मान लीजिए हिंदी में चाहिए तो हिंदी आपको उसमें प्रीफर करेंगे जब एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे। और इंग्लिश तो आपको फ्री में मिलेगा, ये देख लीजिए लिखा गया है। Option medium question paper should be carefully chosen while filling in the application form, the option unchosen can not change. अगर आप एक बार चूज कर लिए तो करेक्शन इसका नहीं होता है, और तो करेक्शन सबकी करेक्शन डेट आती है, करेक्शन हो जाती है, लेकिन और करेक्शन नहीं होगा। तो आप जिस लैंग्वेज में चूज करेंगे उस लैंग्वेज तो वो लैंग्वेज मिलेगा और इंग्लिश तो आपको मिलेगी ही। तो यही।
और लगभग जो आपको एग्जामिनेशन सेंटर होता है जहाँ पे एग्ज़ाम देंगे तो लगभग समथिंग में सभी स्टेट और सभी सिटी में होते हैं नीट के एंट्रेंस एग्ज़ाम। तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने जहाँ आपके निकट हो जोन सी सिटी वहाँ पे आप एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय फिलअप कर सकते हैं।
एज लिमिट क्या है, एज लिमिट देख लीजिए, आपको सत्रह साल के, अगर आप सत्रह साल के हैं तभी ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और लोअर लिमिट ये है सत्रह साल, और आप जो आपका अपर एज लिमिट होता है वो कोई अपर एज लिमिट नहीं है। तो आप कितनी बार भी नीट दे सकते हैं, चार बार, पाँच बार, छः बार, सात बार, दस बार, कितनी बार भी। और आप तीस साल के हैं, पैंतीस साल के हैं, चालीस साल के हैं, तब भी आप नीट दे सकते हैं, कोई इसमें आपका एज लिमिट नहीं है। ये देख लीजिए दिया, दिया, दिया भी गया है। Upper age limit as per letter इतना के अनुसार आपका revise from National Medical Commission under graduate medical education board regarding the upper age limit that there should be no upper age limit as decided in the fourth N M C meeting held on 21 October 2021 को जो मीटिंग हुआ था, इसी के अनुसार अपर एज लिमिट हटा दी गई है, कोई अपर एज लिमिट नहीं है। तो ये पूरा आपका information से रिलेटेड ये नीट के बारे में पूरा। और कुछ देख लेते हैं कि नीट से रिलेटेड आपको कौन सी जानकारी मिल सकती है। तो नीट अगर आपको ये भी चीज़ है कि नीट अगर एंट्रेंस एग्ज़ाम देना है तो आपको कौन सी बुक पढ़नी चाहिए। आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आप 100% आप N C R T book follow करिए, N C E R T book follow करेंगे, इसी से आपका 100% क्वेश्चन सभी इसी में से आते हैं। तो क्योंकि एन सी आर टी पतली आपको दिखती है लेकिन काफ़ी गहरी है, ये चीज़ उसमें है, क्योंकि एक लाइन लिखती है एन सी आर टी और उसमें आपको ज़्यादा कुछ समझना पड़ता है, तो ये चीज़ हो जाएगा। और इससे रिलेटेड चीज़ें कुछ देख लेते हैं। तो ये एंट्रेंस एग्ज़ाम आपको देने के लिए आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे, फिर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा ऑनलाइन, फिर उसके बाद आपका सेंटर को सेंटर मिलेगा, उस सेंटर पे जाके आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देने पड़ेंगे और एंट्रेंस एग्ज़ाम आप क्रैक करेंगे। फिर काउंसलिंग के थ्रू आपको गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज दोनों में एडमिशन होगा। तो गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज में दोनों में आप admission M B B S, B M S, B H M S, B D S सभी में ले सकते हैं। तो वही चीज़ है कि गवर्नमेंट कॉलेज में आप ऑल इंडिया के थ्रू भी ले सकते हैं, पूरे ऑल इंडिया में, और आप जिस स्टेट्स में हैं उस स्टेट में भी आप इसके थ्रू ले सकते हैं। वैसे तो यूपी की बात करें तो यूपी में समथिंग में कितने मेडिकल कॉलेज हैं, आप 29-30 मेडिकल कॉलेज। तो पूरी information इस वीडियो में कंप्लीट हो गई है। लगभग यूपी में अगर बात करेंगे तो समथिंग में तेईस सौ बाईस सौ से लेके तेईस सौ सीटें पूरे गवर्नमेंट कॉलेज एमबीबीएस की है। और अगर आप प्राइवेट कॉलेज की बात करेंगे तो यहाँ भी काफ़ी सीटें यूपी में हैं। तो चलिए पूरा एक बार आप मेरे चैनल पे प्लीज़ ज़रूर विजिट करें। चैनल पे जाएंगे तो ये आइडिया लग जाएगा कि मैंने काफ़ी मेहनत किया, लगभग समथिंग में 1000 वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, वो भी नीट से रिलेटेड। जितने भी मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम होते हैं मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी अच्छे से करा, जितना प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चन हुए हैं, मतलब क्या चीज़ है ना, अगर आप एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हैं तो जितने पहले साल पहले इसके एंट्रेंस एग्जाम हुए हैं पहले उसके क्वेश्चन तो कंप्लीट होने चाहिए ना, तभी तो आइडिया लग जाएगा कि ये इसका पैटर्न क्या होता है, कैसे क्वेश्चन पूछने का क्या चीज़ पैटर्न है, क्या उनका कॉन्सेप्ट है, कहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं ज़्यादातर। तो वही अगर आप 10-15 साल के क्वेश्चन इनके 8-10 बार लगा लेंगे, मान लीजिए अभी आप शुरू कर सकते हैं 2010 से, 2000 अगर आप 10 से जितने साल अभी इनके एंट्रेंस एग्जाम के पेपर हैं, अगर आप इनको 5 6 7 8 10 10 बार अगर लगा लेंगे, 2011, 2012, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 तक पूरा लगा लेंगे तो आइडिया लग जाएगा कि ये क्वेश्चन पूछते कहाँ से हैं और इनका पूछने का पैटर्न क्या है। तो फिर आप आसानी से कर सकते हैं। मैं अपने चैनल पे पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बायोलॉजी का ख़त्म कर चुका हूँ, केमिस्ट्री भी करा रहा हूँ, फिजिक्स भी हो जाएगा। तो एक बार चैनल पे ज़रूर विजिट करें, seat in NEET channel आप यूट्यूब पे सर्च ज़रूर करें। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और आपको बेस्ट वीडियो प्रोवाइड करेंगे। Thank you.